राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक बूढ़ी माई की और उसके बेटे और बेटियों की कहानी। समाज की कड़वी सच्चाई, जब परिवार के होते हुए बूढ़ी माई हो गई अकेली। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। भगवती अपने बेटे बहुओं से अलग रहती थी। जब कभी दूसरों से वह मिलती थी तो अक्सर यही कहती थी, जैसा कर्म करोगे वैसा ही फल मिलेगा, अपने कर्मों को खुद भुगतेंगे। मुझे क्या है, मेरा गुजारा हो रहा है, मन में आया तो पकाया, नहीं तो अपने दूध और फल खाकर सो गई। घर की बुजुर्ग महिला थी भगवती और आज उसकी मृत्यु हुए 20 घंटे से ज़्यादा बीत चुके थे। बिरादरी के सभी लोगों के इकट्ठा होने का इंतजार करने में ही पहले ही एक दिन निकल चुका था। जब भी कोई नया घर आता, नए सिरे से रोना धोना शुरू हो जाता, फिर खुसर फुसर शुरू हो जाती। एक तरफ मोहल्ले वालों का जमा बाड़ा लगा हुआ था, दूसरी तरफ गांव बिरादरी के लोग जमा थे। केवल घर के सदस्य ही अलग अलग छितरे बिखरे पड़े थे। वे एक दूसरे से आंख चुराना चाहते थे। भगवती की मृत्यु तो आठ बजे ही हो गई थी, पर मोहल्ले में बारह बजे खबर फैली थी। पड़ोसन जो भगवती की थी रुक्मणी, वो कहने लगी कि भगवती कहती थी मरने से पहले कि जैसा कर्म करोगे वैसा फल पाओगे। तभी दूसरी पड़ोसन लीला कहने लगी, बेचारी बहुत दुखी महिला थी, चलो मुक्ति पा गई। तब रुक्मणी बोली तो कहने लगी, हाँ लीला बहन, मुझसे भी कहती थी कि पूरी जिंदगी एक एक पैसा जोड़ने में अपनी हड्डियां गला दी। आज इसी धन को लेकर बेटी बेटे सभी का आपस में झगड़ा है। सभी को दूसरों की थाली में घी ज्यादा दिखता है। सोच रही हूँ किसी वृद्ध आश्रम में एक कमरा लेकर पड़ी रहूं। सभी लोग मृतदेह को बाहर ले आए। कपड़े में लपेटते समय बड़ी बेटी उठकर आगे आई तो पड़ोसन रुक्मणी ने उसे रोक दिया। अक ना बिटिया, केवल बहुएं ही इस कार्य को करेंगी, बेटियां यह कार्य नहीं करती। जाओ कैंची और एक चादर लेकर आओ। चादर की ओट लेकर बहुएं भगवती के कपड़े काट कर उतारने लगी तो चादर का एक छोर पकड़े दूसरी पड़ोसन लीला से रहा नहीं गया। उसने कहा, पहले इनके जेवर तो निकाल लो। चादर का दूसरा छोर पकड़े पड़ोसन रुक्मणी बोली, जेवर तो लगता है पहले ही उतार लिए, क्यों बड़ी बहू? तो बड़ी बहू कहने लगी, हम क्या जाने का कि यहाँ तो बड़ी जीजी की मर्जी चलती है।
माँ के मरते ही पहले गहनों पर ही झपटी होगी। बड़ी बहू दो टूक बात करती है, ना किसी बड़े का लिहाज, ना समय का लिहाज। लीला ने रुक्मणी को इशारों से चुप रहने को कहा। उन दोनों को इस घर के सारे राज पता था। जरा सी तिल्ली दिखाई नहीं कि बम फट पड़ेगा। एक दूसरे पर आरोप लगने शुरू हो जाएंगे और अर्थी ले जाने का काम एक तरफ धरा रह जाएगा। कोर्ट कचहरी भी यहीं हो जाएंगे। अर्थी तो चलो विदा हो गई। आंगन से सभी पुरुष सदस्य जा चुके थे। घर की बहुएं साफ सफाई में लग गईं। लीला और रुक्मणी आंगन के एक कोने में पड़ी कुर्सियों पर बैठ गईं। लीला अपने आंसुओं को पोंछकर बोली, भगवती मुझसे हमेशा कहती थी, क्यों किराए के घर में रहती हो, अपना घर बना लो। मैंने भी किसी तरह एक कमरे का मकान जोड़ा था, फिर धीरे धीरे कमरे जुड़ते गए और इतना बड़ा घर बन गया। तब दूसरी पड़ोसन कहने लगी, हाँ मुझे भी समझाती रहती थी, तेरे पास घर तो है मगर कुछ पैसे जमा कर और गहने बनवा ले, वक्त बेवक्त यही धन काम आता है। लीला बोली, रुक्मणी बहन लगता है यही सब अपने बच्चों के दिमाग में भरती रही, तभी तो एक एक पैसे के पीछे इनके घर में उठा पटक होती रहती है। रुक्मणी बोली, हाँ बहन सही कह रही हो तुम। याद है पिछले महीने जब पानी की टंकी का पंप खराब हो गया था तो इनके बड़े बेटे ने पानी का टैंकर मंगवाया। जब उन्होंने अपनी काम वाली को उस टैंकर का पानी लेने भेजा तो बहू ने साफ मना कर दिया। अपनी दोनों टंकी फुल करवा ली और उसे टका सा जवाब दे दिया, हमने अपने पैसों से पानी मंगवाया है, कोई खैरात नहीं है। उस दिन यह सब बताते हुए बेचारी भगवती रो पड़ी थी। लीला रुक्मणी की बात सुनकर तुरंत बोली, हाँ बहन, मैंने भी कहा था कि चलो जैसे भी हैं तुम्हारे बच्चे हैं, क्यों इस बुढ़ापे में अकेले खटती हो, साथ में रहो। इस पर भगवती ने बताया, जब बेटों के साथ में रहती थी तब भी दूध, फल, सब्जी, दालें अपनी तरफ से मंगा कर रखती थी, फिर भी किसी मेहमान को अपने मन से भोजन करने को नहीं कह सकती थी। एक दिन सिलबट्टे पर मसाला पीस रही थी तो मझली बहू ने टोक दिया। मैंने जरा सा डपटा तो बट्टा उठाकर मुझ पर तान दिया। उस दिन से मैंने अपनी रसोई अलग कर ली। जब अपने रूपों का ही खाना है तो क्यों ना मैं चैन से खाऊं। लीला आगे कहने लगी, मैंने तो रुक्मणी देख सब सुनकर एक दिन कह दिया था, भगवती देख मैं भले ही घर नहीं बनाया मैंने, मगर अपनी जवानी में मनपसंद खाया भी और पहना भी। बच्चों के लिए जायदाद नहीं जोड़ी, बल्कि बच्चों को अच्छी शिक्षा दी है।
अब वे शहरों में अपना कमा खा रहे हैं। आपस में दोनों भाइयों के अच्छे संबंध हैं, प्यार है दोनों भाइयों में। हमें तो पेंशन मिलती ही है, जब तक हाथ पैर चलते हैं यहीं रहेंगे। जब परेशानी होगी तब उनके पास चले जाएंगे। तुम्हारे घर में तो यही जोड़ी हुई संपत्ति बच्चों के बीच झगड़े की जड़ बन गई है। यह सुनकर भगवती बोल पड़ी थी, तुम ठीक कहती हो लीला बहन, लगता है मेरी परवरिश में ही कुछ कमी रह गई, जो इन्हें विरासत में संपत्ति तो मिली पर संस्कार नहीं मिले। तभी दोनों बातें कर रही थी कि भगवती की भतीजी आकर कहने लगी, आंटी चाय। यह दोनों देखकर एकदम से चुप हो गईं और जो सामने देखा तो भगवती की भतीजी चाय और जग जो लिए खड़ी थी उन्हें देने के लिए। दोनों ने चाय पीने से मना कर दिया और उठकर अपने घरों को चली गईं। दोनों पड़ोसनों के जाते ही घर वाले थोड़े सक्रिय हो गए। जो दीनानाथ की पत्नी उषा ने दीनानाथ से कहा, जरा इधर तो आइए, और उन्हें अपने साथ अम्मा के कमरे में चलने को कहा। उन्होंने एक नज़र जो पास बैठे व्यक्तियों पर डाली, जो मोहल्ले पड़ोस समाज के लोग बैठे हुए थे। फिर उठकर अंदर अपनी माँ के कमरे में आ गए। अंदर बक्सा, अलमारी और दूसरी चीजें उल्टी सीधी बिखरी हुई थी। वे गुस्से में तमतमाए, यह क्या है? तब उनकी पत्नी कहने लगी, बड़ी जीजी संग ये दोनों मिलकर अलमारी खोलकर साड़ी रुपया खोजती रहीं, फिर अपना मनपसंद सामान उठा कर ले गई। तभी उनकी देवरानी जो कहने लगी, नहीं दीदी, अम्मा के पास तो एक जोड़ी कंगन, एक जोड़ी कान के टॉप्स और एक चांदी की करधनी थी। उषा की देवरानी बताने लगी, जिन गहनों में से करधनी तो कल हमें मिल गई, बाकी जेवर बड़ी जीजी उठा ले गई है। उषा की देवरानी ने कहा तो उषा अपनी देवरानी संध्या से उलझ पड़ी, तुमने करधनी कैसे ले ली? जब सास बीमार थी तब तो झांकने भी नहीं आई। संध्या कहाँ चुप रहने वाली थी, वह भी गुस्से में बोली, उससे क्या होता है, अम्मा के सामान पर तो सबका हक है। उषा फिर चिल्ला के कहने लगी, सेवा के समय हक नहीं था, मेवा के समय सबको अपना हक याद आ रहा है। संध्या भी गुस्से में बोल पड़ी, क्या पता तुम क्या क्या पहले ले चुकी हो जीजी। अब दोनों देवरानी जेठानी को झगड़ता देखकर दीनानाथ बीच बचाव करते हुए बाहरी कमरे में कहने लगे, शांत हो जाओ, बिरादरी जमाए बाहर के कमरे में, तुम लोगों को झगड़ते शर्म नहीं आती? मैं इस कमरे में ताला जड़ देता हूँ, तेर भी निबट जाने दो, फिर खोलेंगे यह कमरा।
तो संध्या भी जो जहर उगलते हुए बोली, हाँ हाँ क्यों नहीं, सैया भय कोतवाल अब डर काहे का, चाबी जब अपनी अंटी में खोस लोगे, संध्या कहने लगी, तो रात बिरात कुछ भी हड़प लोगे। संध्या की जहर उगलती बातों को सुनकर दीनानाथ कहने लगा, तुम दोनों को जो करना है करो, मुझे बीच में मत घसीटो। और यह कहकर दीनानाथ उल्टे पांव बैठक में लौट आया। अब उन दोनों देवरानी जेठानी के जो झगड़े में बड़ी बहू किरण कूद गई। वह कहने लगी, हम बड़े हैं, पहले हमारा हक है, फिर तुम दोनों का, और ये जीजी को क्या पड़ी है मायके में आकर दखल देने की। उषा बोली, क्या पता, वह तो सबसे तेज निकली। जब तक हम तुलसी बटोरने गए उतनी देर में तो जीजी अम्मा के बदन और अलमारी दोनों को साफ कर गई। तुम दोनों किरण डपट कर बोली, आपस में बंदर की तरह लड़ती रही और वे इसी का हमेशा फायदा उठाती रही। वे तो हमेशा से अम्मा को भड़काकर अपना माल बटोर कर चल देती थी। तुम दोनों के घर बैठे बुराई कर मालपुए उड़ाने में लगी रहती थी। अब देखो तुम दोनों की नाक के नीचे से जेवर उठा कर ले गई। तुम अब भी आपस में जो लड़ाई कर रही हो। किरण उन दोनों को डपट कर कहने लगी तो वह कहने लगी, जब तुम इतनी सयानी थी तो पहले क्यों नहीं बोली? संध्या ने अपनी जेठानी से गुस्से में बोली। तो वह कहने लगी, क्या कहें, तुम लोग अपने को किसी से कम समझती हो क्या? कुछ भी बोलो तो बुरे बनो। जब किसी को कुछ सुनना ही नहीं था तो कहें किससे? हमने तो जीजी का मुंह जो कभी उसे लगाया ही नहीं, इसी से हमें बदनाम करती रही हो। करते रहो, क्या फर्क पड़ गया? तुम दोनों तो उनकी खूब सेवा में लगी रहती थी, तो तुम्हें कौन सा मेडल मिल गया? बड़ी बहू किरण कहने लगी। और फिर उसने पूछा, अच्छा? उषा कहने लगी, अम्मा तुमसे हमेशा नाराज क्यों रहती थी? तब वह कहने लगी, हम जीजी की हरकतों पर अपनी शादी के पहले दिन से ही नजर रखे हुए थे। जब ससुर जी चल बसे तब मुश्किल से छह महीने हुए थे हमारे विवाह को। तब भी बड़ी जीजी शोक के समय अम्मा के बक्से पर नजर रखे बैठी थी। छह महीने बाद जब अम्मा को जेवरों का होश आया तो पता चला नथ, मांग टीका, मंगलसूत्र, पायल, बिछिया सब जीजी उठा कर ले गई। तब संध्या बोली, ऐसे कैसे उठा ले गई जीजी? तब वह कहने लगी, यही अम्मा ने पूछा तो बोल पड़ी, अब पिताजी तो अम्मा रहे नहीं, तुम अब ये सुहाग चिन्ह पहन नहीं सकती हो, इसे मैं अपनी बिटिया की शादी में नानी की तरफ से दे दूंगी, तुम्हारा भी काम नाम हो जाएगा। हम वहीं खड़े थे, हमसे बोली, जाओ चाय बना लाओ बढ़िया सी। हमारी पीठ पीछे जो बड़ी जीजी अम्मा को भड़का कर बोली, बड़ी मनहूस बहू आई है तुम्हारी, आते ही ससुर को खा गई। बस उस दिन से अम्मा ने अपने मन में गांठ बांध ली। वो तो जीते जी खुल नहीं पाई, क्योंकि दीदी ने ऐसी गांठ बांधी थी जो अम्मा हमसे हमेशा खुनस रखती थी। फिर संध्या जो तिलमिलाते हुए बोली, अब क्या फ़ायदा इन सब बातों का? इस कमरे में भी ताला डालो या ना डालो, जीजी तो पहले ही डकैती डालकर चलती बनी। जरा बाहर जाकर देखो लोगों के आगे कैसे रोने धोने का नाटक कर रही है। तब बड़ी जीजी के से जुड़े यह शब्द बाहर बैठी जो बैठक में बड़की जीजी बैठी थी उसके कानों से टकरा गई। वे सोच रही थी कब गरुड़ पुराण की कथा को पंडित जी विराम दें और वो लपक कर बहुओं के बीच उनको धमकाने पहुंच जाएं। बड़की ने चोर नजरों से रुक्मणी और लीला पर नजर डाली। उसे लगा कहीं अंदर की आवाजें उन्होंने तो नहीं सुन ली। वे दोनों कथा की समाप्ति पर जैसे ही उठकर खड़ी हुई, वह लपक कर उनके पास पहुंच गई और बोली, अरे बैठो ना चाची, तुम्हें देखकर अम्मा की याद ताजा हो जाती है। आप दोनों तो अम्मा की खास सहेलियां रही हो, बैठो मैं चाय बनाकर लाती हूँ। यह कहकर बड़की ने उन्हें जबरदस्ती बैठने पर मजबूर कर दिया। तब वे कहने लगी, सुन बिटिया, हम तेरे कहने से कुछ देर बैठ तो जाते हैं, मगर चाय नहीं पिएंगे। मृतक परिवार में तेरहवीं से पहले वे जलपान का परहेज करने के लिहाज से बोली। तो बड़की जीजी बोली, अच्छा रुको चाची, मैं तुम्हारे लिए फल काट कर लाती हूँ। उसने एक नज़र अपने भाई के सामने रखे रिवाज अनुसार लोगों द्वारा लाए फलों के ढेर की तरफ देखा और फिर लौट भी आई और बड़ी बेटी ने सफाई पेश की। तभी दीनानाथ कमरे में दाखिल हुआ तो बड़ी बड़े प्रेम से बोली, चाची तुम लोग अभी बैठो, मैं जरा भैया के लिए फल काट कर ले आऊं, इन्हें तो बारह दिनों तक एक समय ही भोजन करना है। वे दोनों बोली, नहीं नहीं बिटिया, अब हम घर से जा रहे हैं, कि वो जानती थी कि शाम को नया नाटक शुरू हो गया है। तब बड़ी बोली, सुनो तो सही चाची, कुछ खा पी कर जाना। वो बोली, नहीं बिटिया, अब हमें अपने घर जाना, देर हो रही है। तब बड़ी बोली, सुनो दीनू, अम्मा के हिस्से के खेत के कागज नहीं मिल रहे हैं, तुमने संभाले किया? छोटा भाई सोन सोमनाथ भी जो दीनानाथ से बड़ा था तो वह कहने लगा। तो वह बोला, अरे इसी ने छिपा कर रखे होंगे, सोचता होगा कि मैं तो पुलिस में हूँ, कोई मेरा क्या बिगाड़ लेगा। अब छोटा भाई रमेश भी ताल ठोक कर लड़ाई के मैदान में कूद पड़ा। अम्मा की जमीन में मेरा भी हिस्सा लगेगा, जो बड़ी बहन कहने लगी, तुम तीनों अकेले हजम करने की सोच मत लेना। बड़ी तुरंत बोल पड़ी थी। ऐसे भले ही कम सुनती थी उसे, मगर जमीन जायदाद रुपयों पैसों की बात उसे तुरंत सुनाई पड़ जाती थी। तब वे भैया बोले, तुम्हें तो अम्मा पहले ही खेत में हिस्सा दे चुकी है, अब दोबारा क्यों? सोमनाथ ने जोर से बोला। तो वह बोली, मैं कुछ नहीं जानती, अगर हमें हिस्सा नहीं मिला तो मैं कोर्ट कचहरी करने में पीछे नहीं हटूंगी। मैं इकलौती बहन हूँ, मुझे भी तुम लोग मायके में बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो। चार छह होती तो क्या करते।
तब वह बोले, अरे तुम अकेली ही दस के बराबर हो, दस को विदा करना आसान है, मगर तेरी विदाई न जाने कब होगी। जमीन जायदाद रुपया जेवर सब में सेंध लगाकर भी तुझे चैन कहाँ है। यह सुनकर बड़ी जीजी क्रोध में आ गई। थोड़ी देर में ही घर में कुरुक्षेत्र के मैदान में जो तब्दील हो गया, एक दूसरे पर आरोप लगने लगे। तभी एक जो पड़ोसी बुजुर्ग महिला ने आकर कहा, अरे कुछ तो शर्म करो। जो पड़ोस बुजुर्ग रुक्मणी थी कहने लगी, तुम्हारी माँ ने क्या सोच कर धन इकट्ठा किया था, तुम लोग धन को लिए एक दूसरे के शत्रु बन गए हो। अभी तो तेरह दिन भी नहीं हुए हैं। और वह सबको शांत करने के लिए कहने लगी। सब आपस में जो बिन बोले बैठ गए। उनका अबोला बैठा देखकर समाज को दिखाने के लिए दूसरे दिन भगवती के घर से लौटती रुक्मणी और लीला को उषा ने बाहर गेट के पास रोक लिया और बोली, चाची देखा ना आपने कैसी संतानें हैं इनकी। अरे अम्मा तो हमेशा हम बहुओं को ही कोसती रही, कैसे घर की हैं, कैसे संस्कार दिए तुम्हारे माँ बाप ने। अब देख लो इनकी संस्कारी औलाद को, तीनों भाई और बहनों में क्या मच रहा है। अरे चाची, हम बहुएं रुपए गहनों को लेकर झगड़ पड़े तो समझ आती है बात कि भाई चलो तीनों बहुएं हैं, मगर ये लोग तो एक ही माँ की औलाद हैं, भाई बहन हैं। एक दूसरे के कंधे पर सिर रखकर रोने की बजाय माँ के मरते ही बैठ गए, रुपये पैसों की लूट में जुट गए। रुक्मणी ने लीला को कहा, हाँ कल रात को भी हल्ला गुल्ला सुनकर मैं भाग कर आई थी। तब वह कहने लगी, चाची मेरी शादी भी इसी लालच में की थी, खूब दहेज मिलेगा। मेरे पिता तो दरोगा थे, उस समय बड़ी जीजी की ससुराल से रिश्तेदारी थी हमारी। एक बार मेरे पिताजी जुए के अड्डे से छापा मारकर लौट रहे थे। बहुत तेज बारिश में उनकी जीप पानी के खड्डे में फंस गई थी। एक जीप तो आगे थाने को निकल गई जिसमें जुआरी थे। पिताजी के पास रुपयों से भरा बैग और एक सिपाही रह गया था, दूसरा मैकेनिक को लेने चला गया। पिताजी को याद आया कि ये घर दो फलांग की दूरी पर ही है, तो वे सिपाही को गाड़ी के पास छोड़कर यहाँ चले आए कि गाड़ी ठीक हो जाए तो चल पड़ेगी। जानती हो चाची फिर क्या हुआ? तो लीला बोली, हाँ बेटा फिर क्या हुआ? तब बोली, हाँ याद आया, जब दीनानाथ पुलिस की भर्ती कर रहा था ना, उस समय तेरी शादी तय कर दी थी। लीला कहने लगी। तो उषा बोली, हाँ चाची तुम्हारी याददाश्त तो बहुत तेज है। उस समय पिताजी और बैग दोनों बुरी तरह से भीग गए थे। पिताजी ने अपने को तौलिए से पोंछकर जब बैग खोला कर देखा तो सारे नोट भीग गए थे। पिताजी ने तुरंत बैठक के गद्दे में नोट बिछा दिए और नोट सुखाने के पंखा चला दिया। पता है कितने रुपए थे वो?
रुकमणी जो जानने के लिए बेताब थी वह बोली, नहीं, यह बात तो हमें नहीं पता। तब जो बड़ी बहू उषा कहने लगी, एक लाख दस हजार के लगभग थे इन सब की कीमत। तो यह सुनकर इतने नोट, उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। सोचा पुलिस की नौकरी में नोट ही नोट है। पिताजी ने बताया था ये रुपए थाने में जमा करने के लिए हैं, मगर इन्हें लगा कि ये सब ऊपर की कमाई है। अपने बेटे की शादी उसी दिन मेरे साथ तय कर दी थी, जिससे मेडिकल साक्षात्कार में सहूलियत मिल जाए और दूसरा शादी में तगड़ा दहेज भी। अरे चाची, मुझे भी इन लोगों ने खूब सुनाया, क्या लाई कैसा लाई, हमारी खातिरदारी भी ठीक से नहीं हुई। बहुत सुना मैंने भी। एक दिन मेरे पिताजी का नाम लेकर अम्मा बोली थी, तेरे बाप ने तो कोरी लड़की विदा कर दी। बस उसी दिन से मैंने भी लिहाज करना छोड़ दिया चाची। मैंने कह दिया, तुम्हारी बिटिया की तरह नहीं हूं मैं कि हर सामान के लिए मायके में कटोरा लेकर खड़ी हो जाऊं। जितनी मेरे आदमी की कमाई है उसी में मैं घर चलाना जानती हूँ। बस चिढ़कर मेरा चूल्हा अलग कर दिया था अम्मा ने, मेरी भी जान छूटी। तभी सामने से बड़ी बहू किरण को आते देखकर उषा वहां से खिसक ली। तो उषा ने आते ही पूछा, क्या सुना रही थी कल रात का किस्सा? आते ही उसने पूछा। तो लीला थोड़े से जो व्यंग में बोली, नहीं, पुरानी यादें ताजा कर कर गई है। तब बड़ी बहू कहने लगी, देखो ना चाची, जरा सी जमीन जायदाद के लिए इतना झगड़ा, मेरे मायके में तो यहाँ से दुगना क्या दस गुना है जायदाद जायदाद है मेरे माँ पिताजी तो अब रहे नहीं चाची। हमारे पिताजी हमें कुछ जमीन जायदाद तो दे नहीं गई। हमारी अम्मा भी यही बोली थी, तुम्हारा हिस्सा तुम्हारी शादी में खर्च हो गया। पिछले साल तो हम दो बहनों ने सोचा कि चलो अब कानून भी बन गया है, पिताजी वसीयत नहीं कर कर गए तो अपने मायके से कुछ कोर्ट से अर्जी लगा लेंगे। केवल सोचा ही थी, किया नहीं। जानती हो क्या हुआ? तब चाची ने दोनों जो लीला और रुक्मणी बोली, नहीं। तो वह बोले, अरे इसी बड़की जो जीजी हैं, जो अब अपनी माँ के मरे दस दिन भी नहीं हुए, चीख चीख कर कोर्ट कचहरी करने की जो बात कर रही है ना, हम बहनों की चुगली सब जगह लगा दी थी इसने। हमारे भाइयों तक बात पहुंच गई, हमारे मायके से संबंध भी खराब करा दिया हमारी ननंद ने, और मिला कुछ भी नहीं। यहाँ भी आकर सौ बात सुना गई थी कि हमारे माँ बाप खानदान का नाम डूब जाएगा जब इस घर की औरतें कोर्ट में खड़ी हो जाएंगी। मेरे आदमी को भी जोरू का गुलाम कहा और ना जाने क्या क्या कहकर भड़काया। गुस्से में आकर इन्होंने मेरा सिर दीवार में पटक दिया था। यह देखो चाची, यहाँ तीन टांके लगे हैं, अब अपनी बहन का सिर फोड़ कर दिखाएं। अब इनकी खानदान की इज्जत को बट्टा नहीं लग रहा चाची। तभी तीसरी बहू आई और कहने लगी, ठीक कहती हो बहन, यह तो बहुत सातिर औरत है, अपनी बारी आते गिरगिट की तरह रंग बदल लेती है। संध्या जो तीसरी बहू थी आकर कहने लगी, मेरी शादी की शॉपिंग में क्या किया पता है? तीसरी बहू भी अब बातचीत में शामिल हो गई।
उन्हें भान ही नहीं था कि तुम तो चूल्हे पर दूध उबाल रही थी, गैस बंद कर दी। किरण ने पूछा, किरण भी आ गई? तो संध्या ने पूछा, हाँ बंद करके आई। हाँ मैंने भी, मैं क्या सुना रही थी, वो कहने लगी। तो लीला जानने की गर्ज से बोली, शादी की शॉपिंग बता रही थी। तो वह कहने लगी, हाँ याद आया, मेरे आदमी की कोई खास कमाई नहीं होती थी चाची दुकान से। नई नई दुकान होने के कारण शादी का खर्चा भी घर में नहीं दे सकते थे। अम्मा ने जीजी से ही सारी शॉपिंग करवाई थी। मुझ पर और उषा पर तो अम्मा को भरोसा ही कहाँ था। अपनी बेटी को ही रुपए पकड़ाती रहती थी, ये ले आना वो ले आना। जीजी को भड़का के रखती थी कि बहुएं पैसे मार लेंगी। अब देख लो हरिश्चंद्र भाई और बहन को। किरण बीच में फिर बोल पड़ी, अरे मेरी बात तो पूरा सुनो। वह कहने लगी, मेरी शादी में गिनी चुनी सात साड़ियां ससुराल से मिली, उनमें भी दो साड़ियों में मैंने जो फॉल के पास जो लंग जंग लगा देखा था, जैसे लोहे के बक्से में पड़ी हुई साड़ी काफ़ी समय से पड़ी रहती है तो जंग लग जाता है। मैंने सभी से कहा था ये साड़ियाँ पुरानी दे दी हैं, दुकानदार से इसे बदलवा दो। तब जीजी ने कहा, अब तो महीना भर हो गया, अब दुकानदार नहीं बदलेगा। बाद में चाची मैं खुद दुकानदार से बात की तो वह दुकानदार हंसने लगा और बोला, बहन जी इतनी बड़ी मेरी दुकान है, मैं पुरानी साड़ी नहीं बेचता हूँ। मुझे सब समझ आ गया कि साड़ी जीजी ने ही बदल दी थी, तभी दोबारा दुकान जाने को तैयार नहीं हुई। अब वह गुस्से में बोल रही थी। तब किरण कहने लगी और हंसने लगी, अरे हाँ तेरी साड़ी की बात तो मुझे भी अच्छे से याद है। मैं भी हैरान रह गई थी कि शॉपिंग में जीजी कैसे ठगी गई। जब तुझे गलती का पता चल गया था संध्या, तो तू जीजी के मुंह पर देकर मारती उन साड़ियों को, तब पता चलता। तो संध्या ने मुंह बनाते हुए कहा, हम तो शुरू से ही लिहाज करते रहे, उसी का तो नतीजा है कि आज हमारी छाती पर जीजी मूंग दलने बैठी है। अरे मूंग से याद आया, कल के लिए उड़द भिगोनी है। अच्छा चाची, कल तेरहवीं के भोज में जरूर आना, कहकर बहुएं भीतर चली गईं। दिन का भोज खत्म होते ही अगले दिन बेटों ने तुरंत टेंट समेट लिया, लोगों को हाथ जोड़कर विदा किया। फिर से इकट्ठे होकर सभी भाई हिसाब किताब करने में जुट गए। कितना खर्चा हो गया, कितना अभी वार्षिक श्राद्ध में करना बाकी है। सोमनाथ कहने लगे, देखो भाइयों, दो बार मैंने माँ को हॉस्पिटल में भर्ती करवाया था, उसका हिसाब भी इसमें जोड़ो, यह हिसाब छोड़ो। दूसरा भाई बोला, पहले जो जमीन बची है उसे बेचकर मेरा हिस्सा अलग करो। वे कहने लगे, जमीन का हिसाब बाद में, अभी इन तेरह दिनों का हिसाब पहले करो, सबसे ज्यादा मेरे रुपए खर्च हुए हैं।
तभी दीनानाथ हाथ में कागज पेन लेकर खड़े हो गए और बोले, लाओ मुझे दो, मैं सारा हिसाब किताब लिख कर बताता हूँ। तो वह कहने लगा, रहने दो, तुम तो पुलिस में हो ना, कुछ भी उल्टी सीधी रिपोर्ट बनाने में माहिर हो। मैं यह हिसाब किताब कुछ नहीं जानती, मेरा हिस्सा दे दो। जो बीच में बड़ी जीजी बोल पड़ी। फिर वही झगड़ा, वही जमीन जायदाद को लेकर हंगामा शुरू हो गया। इससे पहले हाथापाई पर बात पहुंचती, बड़ी बहू ने तानों से विराम लगा दिया। मैं तो कहती हूँ अम्मा जी और पिताजी रहते तो यह सब देखते सुनते। मैंने तो खूब ताने सुने सास ससुर नंद देवर सभी के मुख से। हमेशा मेरे माँ बाप को कोसा गया, कभी दहेज को लेकर, कभी मेरे चाल चलन को लेकर। अब दोनों सास ससुर मिलकर देखें अपनी औलादों को और उनके चाल चलन को भी। तुम्हारे खानदान में से तो लाख गुना अच्छा है हमारा खानदान। बड़ी ननंद चीख कर कहने लगी, तुम हमारे माँ बाप तक पहुंच कैसे गई? तुम लोगों के लक्षण ही ऐसे हैं। उषा कहाँ कम थी, कहने लगी, जो माँ बाप की परवरिश को बट्टा लगा रहे हो। तब अब लड़ाई चारों महिलाओं के बीच शुरू हो गई, तीनों भाभियां और एक ननंद। तभी assistant sub inspector Dinanath Shastri खाई में गिरी बस दुर्घटना की खबर मिलते ही दुर्घटना स्थल की तरफ रवाना हो गए। बस रात में बारह बजे से दो बजे के बीच दुर्घटनाग्रस्त हुई थी। इस समय सुबह के पाँच बज रहे थे। अप्रैल के महीने में सुबह का हल्का सा उजाला भर दिख रहा था। रात भर हुई बारिश इस पहाड़ी रास्ते पर जगह जगह चट्टान और मलबे के ढेर ने रुकावट डाल रखी थी। हर आधे घंटे की चढ़ाई के बाद जीप को रोकना पड़ता था। सात बजे तक जीप दुर्घटना स्थल तक पहुंच गई थी। चारों तरफ चीख पुकार मची हुई थी। भीड़ और अफरा तफरी का माहौल था। कुछ स्वयंसेवी संगठन राहत बचाव कार्य में मुस्तैदी से डटे थे। बचाओ मार डाला, यही आवाजें गूंज रही थी। दीनानाथ ने आवाज की ओर सिर घुमाया तो सामने से दो युवाओं को तेजी से भागते हुए देखा। दीनानाथ रुक चीख कर बोला, रुक बे, इधर आ, कहाँ भागे जा रहे हो? तब उनमें से एक युवक हड़बड़ा कर बोला, साहब मेरे मेरे को ना पानी चाहिए, वही लेने जाते हैं। उन तब वह बोले, झोले में क्या है? वह बोला, मेरी माँ का सामान है। दीनानाथ को माजरा समझते देर नहीं लगी। वे बोले, दिखावे झोले में। उनके हाथों से छीनते हुए दीनानाथ बोले। दोनों युवकों ने फिर उल्टी दिशा में दौड़ लगानी चाहिए, मगर दीनानाथ ने दोनों को दबोच लिया। झोले को पलटते ही उसमें से कटी हुई उंगलियां, सोने की चूड़ियां, मंगलसूत्र, पाजेब आदि जेवर बिखर गए। तो दीनानाथ ने उन्हें घुड़का, आदमखोर हो क्या, ये उंगलियां क्यों काटी? तो वह बोले, उंगली में जो अंगूठी फंसी हुई थी, निकल नहीं रही थी तो काटनी पड़ी। दीनानाथ ने उनके हाथ बांधे और बोला, चल तेरी भी खाल निकलवाता हूँ। तो वह कहने लगा, अरे साहब, इन जैसे लुटेरों को सिपाही बोला, जहां एक्सीडेंट की खबर सुनते ही तुरंत घायलों और मुर्दों को जो नोचने खसोटने की दौड़ जाते हैं। अभी यहाँ इनके और भी साथी भीड़ में छुपे होंगे।
तब दोनों को सिपाही जीप में धकेलते हुए जो उससे बोल रहा था दीनानाथ से। दीनानाथ तेजी से चल पड़े और बोले, मारो सालों को, अभी सब उगलेंगे सच। मैं नीचे घटना स्थल का मुआयना करके आता हूँ। और अपने चार सिपाहियों को साथ लेकर दीनानाथ जी तेजी से चले गए। शाम के छह बजे तक सभी घायलों और मृतकों को बरामद कर लिया गया। फिर एक बार फिर से सारी झाड़ियों का मुआयना कर लो। दीनानाथ बोले, कोई जीवित या मृत छूटना नहीं चाहिए। इस इलाके में बहुत गिद्ध हैं, सुनसान होते मांस नोचने को टूट पड़ेंगे। दीनानाथ ने दूर पेड़ों की जो डालियों पर बैठे गिद्धों को देखकर कहा था। शाम तक सब इंस्पेक्टर भी पहुंच गए। वो कहने लगे, क्या प्रोग्रेस है दीनानाथ? दीनानाथ बोला, साहब बारात थी बस में और इसमें चालीस लोग सवार थे, जिनमें से छह मृत और चार गंभीर अवस्था में अस्पताल को रवाना कर दिए। बाकी सभी को प्राथमिक चिकित्सा करके उनके घर भेज दिया गया है। ये हैं वो चार लुटेरे जो मृतकों के शरीर को गिद्धों की तरह नोचते खसोटते हुए मौका वारदात से पकड़े गए हैं। दीनानाथ ने अपनी जीप की तरफ इशारा करके इन सब कार्रवाई में बहुत समय लग गया। दीनानाथ को घर पहुंचते ही रात हो गई। रात गहरा गई। आंगन में खटिया डाले दीनानाथ को देर रात तक नींद नहीं आई। एक झपकी सी आई और लगा कि किसी ने फिर उठा दिया। जल्दी जागो, पास के जंगल में बस पलट गई है। चारों तरफ चीख पुकार मची थी। एक बुढ़िया जोर जोर से चीख रही थी, बचाओ बचाओ। उसने पलट कर देखा, बुढ़िया को गिद्ध नोच नोच कर खा रहे थे। कोई उसके गले पे चिपका, कोई कान पर। वो गिद्ध भगाने को डंडा खोजने लगा। बुढ़िया का चेहरा माँ का जैसा दिख रहा था। उसने चीखना शुरू कर दिया, अम्मा अम्मा। अचानक उसे गिद्धों ने जाने पहचाने चेहरे दिखने लगे, उसके भाई, भाभी, बहन, पत्नी और परिवार वाले। अब वह पसीने से तरबतर हो उठा। उसकी नींद पूरी तरह से खुल चुकी थी। उसने सब घेर कर खड़े हुए थे। बुरा सपना देखा था, अम्मा सपने में देखी थी, कुछ तो मांग तो नहीं कर रही थी, कुछ कमी रह गई तो ऐसे सपने आते हैं, जितने मुंह उतनी बात। जिसने भी सपना सुना तरह तरह से बातें बनाने लगे। जीते जी तो अम्मा को किसी ने पानी भी नहीं पूछा। वे अपनी अलग रसोई बनाती खाती रही। अब उन्हीं के रुपयों से पंडित जी को सारी सुख सुविधाएं की वस्तुएं भी दान कर दी, तो क्या फायदा। अब जब अम्मा की मृत्यु हो गई तो भी चैन कहाँ सबको। अब उनके सामान को लेकर आपस में चारों बहन भाई मुंह में छीना झपटी मची हुई है। तुम लोग भी तो किसी गिद्ध से कम कहाँ हो। तुम सभी जीते जी तो अम्मा का खून पीते रहे हो, अब मरने पर उनकी बची संपदा को लूट खसोट में लगे हो। जाओ यहाँ से, मुझे सब कुछ समझ आ गया है।
दीनानाथ कहने लगा, वैसे तो तुम से अच्छे वो गिद्ध हैं जो मरे सड़े को खाकर वातावरण को स्वच्छ रखने में अपना योगदान देते हैं। वे लुटेरे भी कई गुना अच्छे हैं जो अनजान को लूटकर अपने परिवार को पालते हैं। तुम लोग तो उनसे भी अधिक गिरे हुए हो जो अपनी सगी माँ को लूट कर खा गए। हट जाओ मेरे आगे से। और यह अपनी बहन और भाइयों से कहकर दीनानाथ अपना मुंह ढककर बिस्तर पर सो गया। दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।